Hello everyone, welcome to our YouTube channel Conceptual Study. Strong your base to strong your future. This is Diwakar Maurya. आइए शुरू करते हैं। Statistics में है आज अपना 12th लेक्चर। इससे पहले हमने 11 लेक्चर लगा लिए हैं। 11 लेक्चर में हमने क्या कुछ किया है, हम लोग Measures_of_Dispersion तक पहुंच चुके हैं और Measures_of_Dispersion में हमने कर लिया है Mean Deviation, Standard Deviation और variance. आज बारी है Coffecient_of_Variance की। देखिए, मैंने आपको बताया था कि दो तरह के मेजर्स होते हैं, एक होता है एब्सोल्यूट मेजर और एक होता है रिलेटिव मेजर। जब आप सेम यूनिट में कैलकुलेशन करते हैं, लाइक किलोमीटर में आपको दिया हुआ है और किलोमीटर में ही आपको आंसर फाइंड आउट करना है, this is called absolute measure, okay. लेकिन अगर आपका जो आंसर है वो आप कैसा आ रहा है, या तो परसेंटेज में आ रहा है या फिर रेशियो में आ रहा है, इस तरह के कैलकुलेशन को, इस तरह के मेजर को क्या कहते हैं, रिलेटिव मेजर कहते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, Coffecient_of_Variation क्या है। पहली बात तो ये रिलेटिव मेजर है, कोफिशिएंट आ गया, और जहां मैंने बताया था जहां जहां पे कोफिशिएंट आएगा वो किस तरह का क्या होगा, रिलेटिव मेजर का अदर नेम क्या है, कोफिशिएंट है। तो जहां जहां पे भी कोफिशिएंट आएगा वो इसका मतलब क्या हो जाएगा, रिलेटिव मेजर हो जाएगा। तो वेरिएशन कितना वेरी कर रही है एक दूसरे से चीजें, वो क्या होगा, वेरिएशन। अच्छा, Coffecient_of_Variation मतलब कुछ परसेंटेज की बात कर रहे हैं या फिर कुछ रेशियो की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या कहता है, Coffecient_of_Variation is an important relative measure of dispersion है। मैंने यहां पर भी ऊपर पर बड़ा बड़ा लिख दिया, रिलेटिव मेजर है। It was developed by the Karl Pearson and is widely used in comparing the variability of two और मोर सीरीज। आपके पास दो सीरीज हैं एक्स एंड वाई, इन दोनों में, इन दोनों को कंपेयर करेंगे कि इन दोनों में कितनी वेरी, जो नंबर ऑफ आइटम्स है या टोटल सीरीज एक दूसरे से कितनी वेरी कर रही है, कितनी डिफरेंट हैं, ठीक है। तो ये जब हम लोग मेजर करते हैं और जब कहें कि जी एक्स जो, एक्स जो है वो वाई से इतने परसेंट डिफरेंट है, ठीक है, whatever is a percentage, जो भी अगर परसेंटेज रहेगा उसमें बात हम करें कि जी एक्स जो है वो वाई से इतने परसेंट डिफरेंट है, इतने परसेंट वेरी कर रही है, वो क्या हुआ, Coffecient_of_Variation हुआ। Coefficient_of_Variation is denoted by CV, CV से डिनोट करते हैं एंड is given by. अब Coffecient_of_Variation का फॉर्मूला क्या होता है, जो भी हमने Standard Deviation निकाला था उसको डिवाइड कर देंगे मीन से और मल्टीप्लाई करेंगे 100 से, तभी तो आपका आंसर परसेंटेज में आएगा 100 से मल्टीप्लाई करने के बाद, है ना। तो Standard Deviation हमने लास्ट लेक्चर में अच्छे से कर लिया था, उसका मैंने आपको थोड़ा डिटेल भी बताया था। और मीन निकालना तो सिंपल ही है, है ना, समेशन ऑफ एक्स करेंगे डिवाइडेड बाय एन कर देंगे, वो निकल जाएगा आपका मीन। और अगर हम बात करें Standard Deviation की तो हम लोग वो, अ, एक्स माइनस, जो मीन है डिवाइडेड बाय एन, उसको उस पूरे का जो है वो स्क्वायर करते हैं, अंडर रूट करते हैं, ठीक है। तो स्क्वायर मीन रूट डेविएशन, वहां पे एक वर्ड था स्क्वायर मीन रूट डेविएशन। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, उस पूरे का जो है स्क्वायर कर रहे हैं एक्स माइनस मीन का, और उसके बाद क्या कर रहे हैं, स्क्वायर करने के बाद उसका रूट भी निकाल रहे हैं। तो एक वर्ड बताया था मैंने आपको स्क्वायर मीन रूट डेविएशन, ठीक है। तो वो क्या था, Standard Deviation था। और Standard Deviation में Standard Deviation का यूज करके हम लोग Coffecient_of_variation भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो Standard Deviation हमने किया था, root mean square deviation, sorry root mean square deviation, तो है ना। तो Standard Deviation का अपने अपने निकाला, Standard Deviation क्या होता है, फिर उसको डिवाइड कर देंगे हम लोग मीन से और मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, तो अपने पास क्या आ जाएगा, Coffecient_of_variation आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब या ये हम लोग जो Coffecient_of_variation है उसको यूज कहां कहां पे करते हैं, ठीक है। तो कहता है coefficient of variation is use to compare the variability, homogeneity, stability, consistency and uniformity of two or more series. तो ए, दो सीरीज हैं, दो सीरीज में कितनी, दोनों कैसी सीरीज है, पहली बात तो होमोजेनियस नेचर की हैं, उन दोनों सीरीज में कितनी स्टेबिलिटी है, कितनी कितनी कंसिस्टेंसी है, मतलब वो कितने वेरी कर रहे हैं, वेरी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, यूनिफॉर्मिटी है या नहीं है उन दोनों सीरीज के अंदर, तो उसे क्या कहेंगे, Coffecient_of_variation का हम लोग मतलब इस तरह से यूज करते हैं, ठीक है। The series having less value of coefficient of variation is considered more consistent in comparison to a series having a higher value of the coefficient of variation. तो वो सही कह रहे हैं, कहता अगर लेस वैल्यू है, छोटी छोटी वैल्यूज हैं, तो क्या होगा, कंसीडर करेंगे कि हाँ भैया बहुत अच्छा है, जो वेरिएशन है वो कम है, ठीक है। और अगर बात करें हायर वैल्यू की तो वो वहां पे अच्छा नहीं माना जाता, ठीक है। तो मतलब छोटे छोटे जितनी वैल्यू होंगी वो एक दूसरे से क्या होंगी, अटैच रहेंगी, एक एक दूसरे के साथ मिल के चलेंगी, स्टेबल रहेंगी, यूनिफॉर्मिटी वहां पे मेंटेन रहेगी। तो Coffecient_of_variation का हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं। फिर बारी आती है लास्ट जो है वो Lorenz Curve की। Lorenz Curve ना 1905 में दिया गया था। ये एक सिर्फ और सिर्फ ग्राफिकल मेथड है, ठीक है। हमने दो तरह के मेथड करे थे, मैथमेटिकल और जो पोजिशनल, और उसमें हमने एक चीज लिखवाई थी, शायद आई थिंक वो गलत भी था, आ, मैंने आपको उसमें मैथमेटिकल में Lorenz Curve लिखवा दिया था, वहां से कट कर लेना। Lorenz Curve जो है वो ग्राफिकल मेथड होता है। क्या होता है, ग्राफिकल मेथड होता है। 1905 में आया था। या देखो एक लाइन लिखी है, मीन वैल्यू से कितना डिफर करता है ग्राफ के थ्रू बताएगा। तो जो आपका मीन निकला, आपके पास एक एक्स सीरीज है, उसका आपने मीन निकाला, ये मीन जो है वो आपकी वैल्यू से कितना डिफर है, कितना चेंज है, कितना वेरी कर रहा है, इसको हम लोग क्या बताएंगे, कैसे बताएंगे, ग्राफिकल फॉर्म में बताएंगे, ग्राफ के फॉर्म में इसे बताएंगे, ठीक है। It is a graphical method. क्या है ये, एक ग्राफिकल मेथड है ऑफ स्टडिंग Dispersion. Dispersion को पढ़ने के लिए, Dispersion को स्टडी करने के लिए ये एक ग्राफिकल मेथड है। Lorenz curve was given by famous statistician Max O Lorenz. तो नाम याद रखिएगा, मैक्स ओ लोरेंज ने ये दिया था।
Lorenz curve has great utility in the study of degree of inequality in the distribution of income and wealth between the countries. तो यहाँ पे क्या होता है, कहता है Lorenz Curve जो है उसके ग्रेट यूटिलिटी है, वो बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से, अ, काम करता है, स्टडी करवाने में काम करता है, किसमें कि, अ, डिग्री बताने में दो कंट्रीज के, अ, इनकम में या वेल्थ में इनइक्वालिटी है या नहीं, ये सब चीज़ें कैसे करते हैं हम लोग, कर सकते हैं हम लोग Lorenz Curve के मदद से कर सकते हैं, ठीक है। It is also useful for comparing the distribution of wages, profits etcetera. हम लोग इसे कंपेयर भी कर सकते हैं इजिली तरीके से over different business groups. Lorenz curve is a cumulative percentage curve. याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, cumulative percentage curve in which the percentage frequency is combined with the percentage of other items such as income, profit, wage etcetera. तो अगर मैं कहूं कि Lorenz Curve में अगर क्वेश्चन कौन-कौन से बन सकते हैं, तो देखो दो से तीन क्वेश्चन बन सकते हैं। पहली बात कि Lorenz Curve है क्या, ग्राफिकल मेथड है, it's not a mathematical, uh, method और, uh, positional method, it's a graphical method. दूसरा, दिया किसने, मैक्स ओ लोरेंस ने दिया, कब दिया, 1905 में दिया। और इसे हम लोग एक क्या वर्ड के साथ जानते हैं, क्यूमुलेटिव परसेंटेज की मदद से जानते हैं, ठीक है। देखो एक तो आपके पास बहुत बड़ा ऐसे करके डाटा दे दे, बहुत सारा डाटा, और एक आपको ऐसे ग्राफ के फॉर्म में जस्ट नॉर्मल तरीके से बता दे, तो ग्राफ के फॉर्म में हमें चीजें ना इजीली समझ में आती हैं, बड़ी जल्दी आपको, अ, जो है वो, अ, समझ में आ जाती है, उसको आप एनालाइज बड़े अच्छे तरीके से कर पाते हैं, ठीक है। तो करना क्या है, कहता है draw, a diagonal line Y X joining the origin O with the point P hundred hundred, the line O P is called the line of equal distribution. जैसे मैं दिखाऊं आपको तो ये क्या है, ये वाली जो लाइन है ये पॉइंट जीरो जीरो हुआ, ठीक है, जीरो जीरो हुआ। अब ये क्या है, ये जो लाइन मैंने मारी एक्स और वाई, ये होता है वाई एक्सिस और ये होते हैं एक्स एक्सिस। तो एक्स और वाई को जो मैंने मिलाया इसे क्या कहते हैं, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन लाइन। ये देखो इस साइड भी कितना है, 50% है, इस साइड भी कितना है, 50% है, ठीक है। तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन लाइन हमें, हम लोग इसे कहते हैं, ठीक है। फिर तुम आगे बात करें तो कहता है any point of, uh, this diagonal line shows the same percentage of X and Y. X में भी 50% है और वाई के पास भी कितना है, 50% है। Plot the percentage of the cumulated value on the graph and curve is obtained by joining different points, it is called Lorenz curve. तो जो भी आपके पॉइंट्स हैं उनको आप मिलाते चलेंगे तो वो क्या बन जाएगा, आपका Lorenz Curve बन जाएगा, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पे कहता है एक, एक तो ये ए कंपनी है, क्या है, बी कंपनी है। अब ए कंपनी यहाँ से पॉइंट करते हुए यहाँ तक आ रही है, या उसके बाद ये करके यहाँ पे हम लोग ज्वाइन कर रहे हैं, और, अ, जो बी है वो इस तरह से ड्रॉ हो रही है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो ओ ए पी है, ओ ए और पी है, वो क्या है, कम है किससे, ओ बी और पी से। ये क्या है, ज्यादा है किससे, ओ ए पी से। तो देखो आप देख भी सकते हो कि इन, इन दोनों में डिफरेंस कितना है, ये, ये ज्यादा वेरी कर रहे हैं ये ज़्यादा वेरी कर रहे हैं, कम वेरी कर रहे हैं? सर ये कम वेरी कर रहे हैं। और अगर मैं बात करूं इसकी और इसकी तो ये ज़्यादा वेरी कर रहे हैं या कम वेरी कर रहे हैं? सर ये ज़्यादा वेरी कर रहे हैं, है ना। तो हम लोग कह सकते हैं कि जो बी पॉइंट है वो ज़्यादा वेरी कर रहे हैं, ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंस है इन दोनों में। और हम Dispersion की कहें तो Dispersion किसमें ज़्यादा मिलेगा आपको? ओ बी पी में ज़्यादा मिलेगा as comparison to O A P में, ठीक है। तो हम लोग इसको इजीली तरीके से कर सकते हैं। एक तो हम लोग वो बार बार Mean Deviation निकाल रहे थे, Standard Deviation निकाल रहे थे, Quartile Deviation निकाल रहे थे, ठीक है। इसके अलावा variance हो गया, कोवेरिएंस वो को, जो है Coffecient_of_Variation हो गया, ये सारी चीजें हम निकाल रहे हैं, फॉर्मूलाज के थ्रू निकाल रहे हैं, रिजिड फॉर्मूलाज हैं, मैथमेटिकल फॉर्मूलाज हैं। लेकिन अगर हम लोग ग्राफिकल के मेथड से देखें तो ये ईजी है। बस आपने आपने क्या किया, आपने सिर्फ और सिर्फ जो आपका ग्राफ था, ग्राफ में ही आपने इसको पुट किया, उन लाइंस को ड्रॉ किया, और लाइंस ड्रॉ करने के बाद आपको साफ पता लग रहा है कि आपका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन लाइन का पॉइंट, मिडल पॉइंट ये है, इस मिडल पॉइंट से ये देख लो ये कम है और ये जो है वो ज्यादा है। तो ओ बी पी जो है वो ज्यादा डिस्पर्स है, ज्यादा वेरी कर रहा है इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन लाइन से। लेकिन अगर ओ ए पी की बात करें तो वो कम वेरी कर रहे हैं इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन लाइन से, ठीक है जी। चलिए आज का है यही लेक्चर है, ठीक है। इसमें पढ़िए अच्छे से, आपका Measures_of_Dispersion जो है वो कंप्लीट हो गया है। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।